और खबर दिली से जाए यमुना नदी का जलस्तर एक बार फिर से घटने लगाए कल रात को जलस्तर में बढ़ोतरी दर्ज की गई थी और यमुना 206 मीटर तक पहुँच गई थी लेकिन अब जलस्तर एक बार फिर से घटने लगाए यमुना के उपर बने लोए वाले पूल पर ट्रेनों की आवजाई अब सामाने है लेकिन सड़क की आतायाद अब तक नहीं खुला गया है वो अब तक सामाने नहीं हो पाया है कई जगह पर अभी रास्ते बंद हैं बड़ी खबर आपको बता रहे हैं यमुना के जलिस्तर बढ़ने के बाद एक बार फिर से घटना शुरू हो चुका है पुराना लोए का पूल रेलवे का यातायाद यहाँ पर शुरू हो गया है लेकिन अभी जो आम गाडियां है वो याल से नहीं गुजर रही है और इन सब के बीच यमुना के जलिस्तर कम होने के बाद दिल्ली प्रशासन ने गाडियों के आवजाही को ठूट दे दिया है इसके पहले तक उने लाखों में पानी बनने के वज़स्तर पाबंदी लगाए गए थी लेकिन अभी भी सिंगु बॉर्डर से दिल्ली भारी माल वाहनों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा हुआ है इससे पहले दिल्ली में बार के हालात को देखते हुए प्रशासन ने सिंगु बॉर्डर, बदरपुर बॉर्डर, लोनी बॉर्डर और चिल्ली सीमा से भारी वाहनों के दिल्ली में प्रवेश को रोग दिया था लेकिन यमुना नदी का जलस्तर कम होने के बाद कई निचले इलाकों से पानी निकल गया और वहां सुधार होने के बाद प्रशासन ने फिर से हलके वाहनों के प्रवेश को अनुमती दी और मजबूरी में लोग उसी गंदे पानी के बीच से होकर गुजरते दिखाए दिये दिल्ली के आईटियो इलाके में सड़क पर दो फीट के करीब पानी भरा दिखा वहीं बाड का पानी निकलने के बाद दिल्ली के पौश इलाके सिविल नाइन्स में हर तरफ कीचड बखरा दिखाए दिये बाड के पानी के साथ कचरा और सीवर का गंदा पानी आने की वज़े से कई तरह की बीमारीयों का खत्रा भी बढ़ गया निचले इलाकों में पानी भरने से सड़क किनारे टेंटों में रह रहे लोगों की भी मुश्किलें कम नहीं हो रही जिसके बाद दिल्ली में राजगाट के अंदर से यमुना नदी का पानी निकालने के लिए अंदर जमा पानी उतनी तेजी से बाहर नहीं आपा रहा था जिसके बाद फैसला लिया गया कि राजगाट के बाहरी हिस्से में बनी बाउंडरी वॉल को तोड़ दिया जाए ताकि पानी तेजी से बाहर निकल सके boundary wall हम आपको दिखाते हैं जो पानी की निकासी के लिए तोड़ी गई है आप तस्वीरों में देखेंगे और आप देखेंगे बहुत तेजी से यहां से अब पानी निकल रहा है boundary wall तोड़ने के बाद बाहर निकल रहे पानी को मिट्टी खोदने वाली मशीन की मदद से रास्ता बना कर मैन होल तक पहुंचाया गया यमुना नदी का जलस्तर बढ़ने की वज़े से तीन रोज पहले राजगाट पूरी तरह पानी में समा गया था और वेपोर्ट ब्लेयर में आज वीर सावर कर इंटिनेशनल एपोर्ट के लिए टर्मिनल का उदगाटन होगा प्रदानमंत्री नरिंद मोदी वीडियो कांफरेंसिंग के जरिये सुबह साड़े दस बजे का उदगाटन करेंगे नए टर्मिनल की बिल्जिंग लगबग साथ सो दस करोण रुपे की लागत से तैयार हुई है ये बड़ी ख़बर आपको हम बता रहे हैं अंड़मान निकोबार को प्रदानमंत्री नरिंद मोदी की ये बड़ी सौगात आज मिलने बाली है यहां प्रदानमंत्री नरिंद मोदी सुबह साड़े दस बजे उदगाटन करने बाले है नए टर्मिनल का वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए इस इंटरनेशनल एपोट के नए टर्मिनल का उदगाटन किया जाएगा साड़े दस बजे कारवकरम रखा गया है वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरीए प्रदार मंत्री नेरेंद मोधी इसका उत्गाचन करने बाले है